Yuvraj Singh भारतीय क्रिकेट इतिहास का वो नाम जिससे शायद पूरी दुनिया परिचित है और युवराज के छह छक्के ही फेमस नहीं हैं। भारतीय क्रिकेट में वो योगदान दिया है जो शायद ही कोई और बल्लेबाज भारतीय क्रिकेट में दे पाए और रिकॉर्ड तो बहुत से बल्लेबाजों ने बनाए हैं, लेकिन युवराज जैसी जैसा जो योगदान है, समर्पण है, वो शायद ही आपको ढूंढने से कोई मिल जाएगा। ये बंदा ऐसा था कि लगातार भारत के लिए बेहतर प्रदर्शन करता था और जब अंत समय में आया तो इसके लिए इसके साथ कोई भी नहीं खड़ा था। यहाँ तक कि जान की बाजी लगा करके भारत को दो दो वर्ल्ड कप जिताए। तो इस वीडियो में आज हम यही बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो पर खुलकर के बात करते हैं, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप नए हैं तो, और वीडियो को लाइक कीजिए। Yuvraj Singh भारत के लिए 2007 के अगर वर्ल्ड कप देखा, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो पहला इतिहास का पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था वो भारत ने जीता था। इसमें सबसे बड़ा योगदान किसी का था वो था Yuvraj Singh का। मैन ऑफ द सीरीज बने थे शायद मेरे ख्याल से, जहाँ तक मुझे याद है। और 2011 वर्ल्ड कप है, 2011 का जो वर्ल्ड कप है वो भारत ने जीता था, वनडे वर्ल्ड कप। उन्नीस सौ तिरासी के बाद ये भारत का दूसरा ओडीआई वर्ल्ड कप था जिसमें Yuvraj Singh एक बार फिर से मैन ऑफ द सीरीज का अवार्ड इनको मिला था। और क्यों ना मिले, सबसे अधिक सबसे बेहतर ऑलराउंडर प्रदर्शन था, 300 प्लस से ऊपर रन बनाए थे और 13 विकेट निकाले थे और बहुत ही अहम मौके पर विकेट निकाले थे। और पूरे टूर्नामेंट में 2011 की जहाँ तक बात है बहुत बेहतर प्रदर्शन किया था। पूरी दुनिया ने लोहा माना था Yuvraj Singh का। और फिर ख़ास तौर पर इसलिए युवराज को याद किया जाता है, उसमें कैंसर से पीड़ित थे लेकिन उस दर्द को छिपाए रहे, उस दर्द को दबाए रहे और भारत के लिए लगातार खेलते गए। इसीलिए gautam Gambhir ने Yuvraj Singh को लेकर एक बयान दिया है, कमेंट उनका आया है कि Yuvraj Singh को Bharat ratna ज़रूर ज़रूर देना चाहिए और वाकई में वो Bharat ratna के हकदार हैं। यदि जिस तरीके का, जिस दिस, जिस दर्जे का प्रदर्शन युवराज ने किया है, ऐसा प्रदर्शन अगर किसी और क्रिकेटर ने किया होता तो कब का उन्हें Bharat ratna मिल चुका होता। gautam Gambhir ने एक टीवी चैनल पर बात करते हुए इस बात को उठाया है और देखते हैं कि कहाँ तक इस बात को ज़्यादा दूर तक पहुंचाते हैं। Bharat ratna अभी तक खेल में सिर्फ sachin tendulkar को दिया गया, उनके लिए रूल चेंज किए गए थे, लेकिन तेंदुलकर वाकई में वो भी बहुत ग्रेट है, बहुत महान है, जिसकी वजह से पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में क्रिकेट का इतना बड़ा नाम हुआ। पूरे भारत में आज क्रिकेट अगर इस चरम पर पहुंचा है तो तेंदुलकर का एक बहुत बड़ा श्रेय है, वो वाकई में उसके हकदार थे, उन्हें मिला है। लेकिन Yuvraj Singh एक ऐसा नाम है जिसे वाकई में वर्ल्ड कप मिल आ, मिलना चाहिए, Bharat ratna. और देखते हैं अब युवराज के इस प्रदर्शन को कौन-कौन याद करता है। Yuvraj Singh एक ऐसे क्रिकेटर रहे हैं जिनका इतना ज़्यादा सम्मान नहीं किया गया भारतीय क्रिकेट में, और अक्सर कहा जाता है वर्ल्ड कप 2000, चाहे वो 11 का जीता हो, 2007 का, इसमें कप्तान का नाम सबसे ऊपर आता है। आप समझ गए होंगे किसका नाम, लेकिन आप देख सकते हैं उसने टीम के लिए कितना श्रेय दिया है कैप्टन ने। लेकिन हाँ, कैप्टनसी एक अहम पार्ट होता है, लेकिन जो बेहतर प्रदर्शन करता है और बिना प्रदर्शन के आप मुकाबले को नहीं जीत सकते।
इसलिए Yuvraj Singh थोड़ा सा मुझे लगता है कप्तान से कहीं ज़्यादा तारीफ़ के हकदार हैं। और मीडिया ने इसको काफ़ी हद तक युवराज के नाम को दबाया है और mahendrasinghdhoni के नाम को कुछ ज़्यादा ही हाईलाइट किया है। धोनी ने आकर के फाइनल में इनिंग्स ज़रूर खेली थी, वो छक्का विजयी मारा था, लेकिन अगर ये नींव किसी की उस पर रखी गई थी तो Yuvraj Singh के प्रदर्शन पर रखी गई थी। उसके जीवन के साथ जिस तरीके का उन्होंने खिलवाड़ किया था, स्वयं युवराज ने अपने जीवन को पूरा दाव पर लगा दिया था। उनके साथ कभी भी किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता था, कैंसर से पीड़ित चल रहे थे, लेकिन देश के लिए खेले। और जब प्रेजेंटेशन सेरेमनी में उनसे बोला गया तो बड़े भाव भावुक हो जाते हैं और बोलते हैं कि मैंने कप अपने लिए नहीं खेल रहा था, मैं किसी एक महान ऐसा शख्स है जिसके लिए मैं वर्ल्ड कप खेल रहा था और मैं चाहता था कि मैं उसके लिए कप वर्ल्ड कप ज़रूर जीतूं और मैंने उसके लिए जीत जीता है कप। दोस्तों, इस महान सोच वाले थे Yuvraj Singh. Yuvraj Singh को अपना संन्यास लेने के लिए भी एक मौका नहीं दिया कि एक मैच खेलते और उन्हें मैदान पर ही संन्यास लेते तो कहीं ज़्यादा बेहतर होता। आज पूरे वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो बहुत लंबी लिस्ट है जो Yuvraj Singh को चाहते हैं। वो सिर्फ उसमें मीडिया का कोई योगदान नहीं, उसमें सिर्फ Yuvraj Singh के प्रदर्शन का, उसके जुनून का और भारतीय क्रिकेट के लिए समर्पण का, योगदान का जो कमाल है उसी के लिए युवराज को याद किया जाता है। Yuvraj Singh की जो फ़ैन फॉलोइंग है उसी वजह से है। और मुझे लगता है जो बाकी और प्लेयर हैं, बहुत ऐसे प्लेयर हैं जिनको मीडिया ने बनाया है, उनका प्रदर्शन देख लें। बहुत से ऐसे क्रिकेटर हुए हैं जिनको एक ऐसा क्रिकेटर भी है जिसको वर्ल्ड कप 2007 का जीत का श्रेय हीरो बनाया गया था, लेकिन उसके नाम पूरे क्रिकेट कैरियर में अंतर्राष्ट्रीय में एक भी अर्धशतक नहीं है उसके नाम, लेकिन युवराज से बड़ा उसका नाम बताया जाता है। क्या gautam Gambhir इस बात से कहाँ तक सही है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या gautam Gambhir ने सही मुद्दा नहीं उठाया? मेरे ख्याल से बिल्कुल Yuvraj Singh Bharat ratna के बिल्कुल हकदार हैं। देखते रहिए the sports dhamaka.